तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का मेरी इस नई वीडियो में। और आज की वीडियो से हम लोग start करने वाले हैं Reverse Engineering का ट्यूटोरियल। तो जिन लोगों को नहीं पता कि ये Reverse Engineering क्या होती है, तो मैं उन लोगों को पहले छोटे से ब्रीफ में बता दे रहा हूँ कि मैं एग्जाम्पल दे के आपको बताता हूँ कि क्या होता है Reverse Engineering। यहाँ पे देखिए मेरे पास एक सॉफ्टवेयर है, इसको आप कोई भी सॉफ्टवेयर मान सकते हैं। मान लीजिए ये कोई पेड सॉफ्टवेयर है, जब मैं इसको ओपन कर रहा हूँ तो ये बार बार सीरियल की की डिमांड कर रहा है और बोल रहा है कि भाई सीरियल की डालो तभी मैं तुमको भैया अपने आप को यूज़ करने दूंगा, वरना मैं नहीं दूंगा यूज़ करने। तो इस चीज़ को हमको देख के क्या पता चलता है, या तो हम लोग इसके लिए सीरियल की परचेज करें, या तो अगर हमारे पर Reverse Engineering की नॉलेज है तो हम लोग खुद ही इस सॉफ्टवेयर को क्रैक कर सकते हैं। आप लोगों को मैं बता दूं, जो लोग सॉफ्टवेयर को क्रैक करते हैं उन्हें रिवर्स इंजीनियर्स कहा जाता है और क्रैकिंग के जो पूरे प्रोसेस को Reverse Engineering कहा जाता है। ठीक है, तो आज हम लोग वही चीज़ सीखेंगे कि कैसे छोटे मोटे सॉफ्टवेयर क्रैक होते हैं। बेसिकली यहाँ पे मैं आपको सॉफ्टवेयर Cracking नहीं बताने वाला हूँ बढ़िया बढ़िया। मैं इस चीज़ को इस वजह से बता रहा हूँ क्योंकि चीट इंजन में जब हम लोग मेमोरी व्यू करते थे, जैसे कि मैं अभी एक खोल ले रहा हूँ इसी को जल्दी से मैं, ताकि आपको अच्छे से दिखा पाऊँ। और जैसे यहाँ पे मैंने मेमोरी व्यू किया है तो ये जितने भी कमांड आप लोग देख पा रहे होगे ये सारे कमांड असेंबली लैंग्वेज में हैं। और असेंबली लैंग्वेज की ये सारे कमांड्स को समझने के लिए मैं आपको एक छोटा सा Reverse Engineering का ट्यूटोरियल दूंगा। अगर मेरे ट्यूटोरियल को आप लोगों ने बहुत पसंद किया तो मैं इसका एडवांस वर्जन भी लेकर आऊँगा, जहाँ पे मैं आपको बढ़िया बढ़िया सॉफ्टवेयर क्रैक करना बताऊंगा, अगर मेरा चैनल बच पाए तो। क्योंकि अगर जैसे मान लीजिए इंटरनेट download मैनेजर है, जैसे आईडीएम है, अगर आईडीएम को मैं पहले ख-, मतलब फ्री में download कर लेता हूँ, फिर थोड़े दिन यूज़ करता हूँ, फिर वो मुझसे की मांगने लगता है। अगर मैं उसको क्रैक करना आपको यूट्यूब पे दिखाने लगा ना, तो मुझे ऐसा नहीं लगता है कि आपको, मतलब आप बताइए, आपको ऐसा नहीं लगता कि वो लोग मेरे ऊपर सीधे बोल देंगे भैया चैनल पे एक स्ट्राइक देंगे, बोलेंगे भाई बस अब तुम यही सब काम कर रहे हो, तुम्हारा चैनल नहीं रहने वाला। ठीक है, तो फिलहाल वो सब चीज़ें हम लोग इन फ्यूचर कभी देखेंगे क्या होता है। ठीक है, तो आज हम लोग Reverse Engineering के लिए start करते हैं अपना। Reverse Engineering क्या होती है मैंने अपनी भाषा में बता दिया, आपको और समझना है तो यूट्यूब पे सर्च कर लीजिए व्हाट इज Reverse Engineering, आपको बहुत सारी वीडियोस मिल जाएंगे, आप लोग देख सकते हैं या फिर गूगल पे जाके सर्च कर सकते हैं। तो Reverse Engineering start करने के लिए आपको बेसिकली दो सॉफ्टवेयर की ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ पे x64dbg, ये मैंने यहाँ से download कर लिया, गूगल पे सर्च कीजिए, ये कुछ इस टाइप से वेबसाइट आ जाएगी। फिर हमको यहाँ download के ऊपर क्लिक कर देना है और download के ऊपर क्लिक करते ही यहाँ पे इस टाइप से कुछ वेबसाइट खुल आएगी। और उसके बाद यहाँ पे download लेटेस्ट वर्जन पे आप लोग जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पे हमारी यहाँ पे डाउनलोडिंग अभी start हो जाएगी कुछ ही देर में। ठीक है, तो ये सॉफ्टवेयर तो हमारा मेन है, ये हमारा डीबग है, डीबगर है सॉरी, ये हमारा डीबगर है जो हमारे सॉफ्टवेयर को डीबग करेगा। और उसके बाद हमें एक और सॉफ्टवेयर की ज़रूरत होगी जिसका नाम है डिटेक्ट इट ईजी। इसको भी हम लोग download कर लेते हैं, गूगल पे सर्च करिएगा, पहला ही रिजल्ट आपको गिटहब पेज के लिए जाने के लिए मिलेगा वहाँ से। तो इस वेबसाइट पे आने के बाद यहाँ पे देखिए download का सेक्शन है, इसके ऊपर हम लोग क्लिक कर देंगे।
और क्लिक करते हैं हम लोग गिटहब पेज पे पहुंच चुके हैं। फिर यहाँ से ये जो लेटेस्ट वर्जन है इसके ऊपर क्लिक कर देंगे हम लोग। इस पर क्लिक करने के बाद हम लोग पहुंच जाएंगे इस टाइप से कुछ एरिया में और यहाँ पे हमको अपने विंडो के हिसाब से डाउनलोड कर लेना। अगर मेरी विंडो 64 बिट की है तो मैं 64 बिट पे क्लिक करके कर लूँगा, 32 बिट की है तो 32 बिट पे कर लूँगा, ठीक है। तो I hope कि आप लोग भी इसको डाउनलोड कर लोगे। मैंने पहले से डाउनलोड करके इसको रखा है, यहाँ पे देख सकते हैं। मैंने इन दोनों को मैं हटा दे रहा हूँ और ऊपर वाले फोल्डर्स हैं मेरे जो मैंने डाउनलोड किए हैं अभी, ठीक है। डाउनलोड करने के बाद आपको एक्सट्रैक्ट करने के बाद कुछ ऐसे फोल्डर मिल जाएंगे। तो सबसे पहले हम लोग अपने 64 बिट के डिबगर को देखते हैं। यहाँ पे हम लोग क्लिक कर देंगे, यहाँ से ओपन हो जाएगा। और ओके, इसको मैं यहाँ से ओपन कर ले रहा हूँ। और ये है हमारा डिटेक्ट it easy, जो कि बताएगा हमें ऑफसेट और एड्रेसेस के बारे में। ये भी एक समझिए हमारा 64 बिट डीबगर जैसा ही काम कर रहा है। ये भी कुछ कुछ चीज़ों को हमें डीबग करके बताएगा यहाँ से कि एंट्री पॉइंट क्या है, हमारा बेस एड्रेस क्या है, ठीक है। और जो हमारा मेन डीबगर होगा जिससे हम लोग सारे काम करेंगे वो इसके अंदर है स्नैपशॉट वाले में। यहाँ पे देख सकते हैं रिलीज पे आप लोग चले जाइए, यहाँ पे एक्स नाइन्टी सिक्स डी लिखा हुआ है और यहाँ पे sixty four thirty two bit वाला भी डी है। कोई दिक्कत नहीं है, आपको एक्स नाइन्टी सिक्स वाले डी को क्या करना है, यहाँ से या तो राइट क्लिक करके डेस्कटॉप पे ले आइए इसको। यहाँ से हम लोग क्रिएट शॉर्टकट कर लेंगे और ये मेरा डेस्कटॉप पे आ जाएगा। इसको मैं यहाँ से कट कर ले रहा हूँ फिलहाल। और डेस्कटॉप पे यहाँ पे देख सकते हैं ये आ गया है। यहाँ पे थोड़ा सा इसके ऊपर मैं रख ले रहा हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखे, यहाँ वाइट पे, ठीक है। तो ये है हमारा सॉफ्टवेयर। अब इस सॉफ्टवेयर को आप लोग जब ओपन करोगे, यहाँ पे हम लोग इसको ओपन कर लेते हैं। Do you want to register shell extension, yes कर लेंगे हम लोग। क्रिएट डेस्कटॉप शॉर्टकट यस कर लेंगे। डाटाबेस आइकन यस, और सारी चीज़ों को हम लोगों को यस करना है। तो हमें कुछ और एक्स्ट्रा आइकन भी मिल जाएंगे, 32 बिट, 64 बिट और ये एक्स नाइन्टी सिक्स बिट। अब इन तीनों बिट्स में क्या अंतर है मैं ये भी बता दे रहा हूँ। 32 बिट आपके 32 बिट प्रोग्राम्स के ऊपर एक्सेस होंगे, 64 बिट 64 बिट प्रोग्राम्स के ऊपर एक्सेस होंगे। और 96 बिट को आप जब ओपन करोगे तो खुद पूछेगा कि आपको थर्टी थर्टी टू बिट चलाना है या फिर 64 बिट चलाना है, ठीक है। जैसे मैंने इसके ऊपर डबल क्लिक किया, ये देखिए ये पूछ रहा है कि कौन सा आपको चलाना है। पर अगर आपको यही नहीं पता है कि आपका प्रोग्राम जो भी आप ई एक्स फ़ाइल है या फिर जो भी चीज़ आप क्रैक करना चाहते हो वो 64 बिट का है या फिर 32 बिट का है, तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। लाइक मैं यहाँ पे क्रैक मी एक सॉफ्टवेयर है मेरे पास, इसको अगर मैं उठा लूँ यहाँ से और उठा के डायरेक्ट मैं इसके ऊपर ड्रैग एंड ड्रॉप कर दूंगा। अगर यहाँ से मैंने ड्रैग एंड ड्रॉप किया इसके ऊपर तो क्या होगा, ये ऑटोमेटिक सेलेक्ट कर लेगा कि मेरा प्रोग्राम 64 बिट का है या फिर 32 बिट का है। और उसके बाद मेरा प्रोग्राम कुछ इस टाइप से खुलाएगा। अभी आपको ये काफ़ी भयानक चीज़ें लग रही होंगी कि यहाँ पे ये सब क्या सारे इंस्ट्रक्शंस हैं, इनके बारे में आपको भी कुछ वैसे पता तो होगा नहीं क्योंकि मैंने अभी बताया भी नहीं अच्छे से।
पर आप इन इंस्ट्रक्शन में से बहुत सारे इंस्ट्रक्शन को शायद पहचानते होंगे, क्योंकि हम लोग Reverse Engineering बहुत पहले से करते आ रहे हैं। याद है आप लोगों को, चीट इंजन भी एक Reverse Engineering का ही सॉफ्टवेयर है। आप चाहे गूगल पे सर्च कर लीजिए, किसी से पूछ लीजिए। हम लोग गेम एक स्पेसिफिक वे में चल रहा होता है, हम लोग उसको हैक करके अपने हिसाब से चलाने की कोशिश करते हैं, तो हम लोग इनडायरेक्टली उसको Reverse Engineering ही कर रहे हैं। तो चीट इंजन भी हमारा Reverse Engineering के लिए ही काम आता है। और ये रहा फिलहाल तो मेरा क्रैक मी। और मैं उन लोगों से बता दे रहा हूँ जो लोग ने चीट इंजन की सीरीज नहीं देखी तो आई बटन पे लिंक है, वहाँ जाके देखिए। I hope कि आप लोगों ने इतना कर लिया होगा। जब मैं नेक्स्ट वीडियो डालूंगा तो आपके पास इतना पूरा सेटअप करके रखा होगा। और मैं फिर आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में download करने का यहाँ पे लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में इस चीज़ का, क्रैक मी वन का, जिससे कि हम लोग start कर पाएंगे। या फिर सबसे पहले ये अभी ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस वाला क्रैकिंग सॉफ्टवेयर है, हम लोग पहले कमांड लाइन इंटरफेस के ऊपर काम करने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं आपको एक छोटा सा क्रैकिंग दूंगा सॉफ्टवेयर क्रैक करने को, जो कि कमांड लाइन इंटरफेस के ऊपर होगा। आप लोग पहले उसको क्रैक, क्रैक करिएगा, उसके क्रैक करने में आपको क्या-क्या दिक्कतें आएंगी वो समझिएगा। मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे करना है। और जो ये सारे इंस्ट्रक्शन है, लाइक, बेसिक हम लोग इंस्ट्रक्शन जानते हैं, जो ये जे ई ए, जो जे ई ई है, जे एन ई है, ये सारे इंस्ट्रक्शंस किस लिए काम आते हैं, ये सब भी मैं बताने वाला हूँ। बट अभी नहीं, हम लोग अब मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए मैं चाहूँगा कि आप लोग ये पूरे सॉफ्टवेयर को तैयार करके अपने डेस्कटॉप पर डाल लें, ताकि नेक्स्ट वीडियो में हम लोग सीधे start कर सकें क्रैकिंग को।